आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमारा प्रश्न है, पत्तियों के वृंत व शाखा के पर्वसिंध के दोनों ओर कौन सा ऊतक होता है? आइए इस प्रश्न का उत्तर जानते हैं। तो जैसा कि हम जानते हैं कि जो पौधों की, जो पौधों की वृद्धि होती है, क्या होती है? पौधों की वृद्धि होती है, वह क्या होती है? केवल कुछ निश्चित भागों में एवं विशेष भागों में ही होती है। क्या करती है? केवल निश्चित भागों में होती है, निश्चित तथा विशेष भागों में ही होती है। पौधों की जो वृद्धि है वह निश्चित तथा विशेष भाग में ही होती है। और किस कारण होती है वह? वह होती है विभाजित होने वाले ऊतकों के कारण। और इन विभाजित होने वाले ऊतकों को कहा जाता है, जिसके कारण पौधों के भागों में वृद्धि होती है, इन्हें विभज्य ऊतक कहा जाता है। विभज्य ऊतक कहा जाता है। और यह विभाज्य ऊतक तीन प्रकार के होते हैं। पहला है शीर्षस्थ विभाज्य ऊतक, दूसरा है पार्श्व विभाज्य ऊतक और तीसरा है अंतर्वृष्ट। तो जो शीर्षस्थ विभाज्य ऊतक होता है वह कहाँ पाया जाता है? वह पौधों की जड़ तथा तनों में पाया जाता है। क्या होता है? जड़ तथा तनों की जो वृद्धि वाले भाग रहते हैं उसमें कौन मौजूद रहता है? उसमें मौजूद रहता है शीर्षस्थ। दूसरा है पार्श्व। यह कहाँ मौजूद रहता है? यह जो तने की परिधि रहती है, तने की परिधि तथा तने की परिधि के अलावा यह कहाँ मौजूद रहता है? यह मौजूद रहता है मूल की वृद्धि में। मूल में जो वृद्धि होती है वह किस कारण होती है? पार्श्व विभाज्य ऊतक के कारण। और जो अंतर्वृष्ट विभाज्य ऊतक होता है वह कहाँ रहता है? वह रहता है पत्तियों में। वह पत्तियों के वृंत में उपस्थित होता है, साथ ही साथ शाखा तथा टहनियों के पर्वसिंध में भी उपस्थित होता है अंतर्वृष्ट विभाज्य ऊतक। तो प्रश्न में क्या था कि पत्तियों में वृंत व शाखा के पर्वसिंध की दोनों ओर कौन सा ऊतक होता है? तो हमारे प्रश्न के अनुसार हमारा उत्तर हो जाएगा, जो अंतर्वृष्ट विभाज्य ऊतक होता है वह पाया जाता है पत्तियों के वृंत तथा पर्वसिंध के दोनों ओर पाया जाता है। यही हमारे प्रश्न का उत्तर है। धन्यवाद दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।